हेलो फ्रेंड्स, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आपके सामने रेस्टोरेंट स्टाइल भिंडी मसाला की रेसिपी लेकर आई हूँ। भिंडी एक ऐसी सब्जी है जिसे बहुत से लोग पसंद करते हैं और बहुत से लोग पसंद नहीं भी करते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूँ, bhindikisabji को आप सही तरीके से बनाएँगे तो वो बहुत ही अच्छी लगती है। भिंडी को अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है, जैसे भिंडी फ्राई, भिंडी भरवा और भिंडी मसाला। तो आज जो मैं आपके सामने भिंडी मसाला की रेसिपी लेकर आई हूँ वो आपको और आपके परिवार को ज़रूर पसंद आएगी। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। भिंडी मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 250 ग्राम भिंडी। भिंडी को मैंने धोकर इसे अच्छे से कपड़े से पोंछकर सुखा लिया है। इसके बाद हम भिंडी को काट लेंगे। तो सबसे पहले हम भिंडी के आगे और पीछे वाले हिस्से को काट कर अलग कर देंगे। इसके बाद भिंडी को हम दो हिस्सों में काट लेंगे और इन टुकड़ों में बीच से थोड़ा कट लगा देंगे ताकि भिंडी का मसाला भिंडी के अंदर तक जा सके। अगर आपके पास छोटी वाली भिंडी अवेलेबल है तब आप उसे सैगी भी बना सकते हैं, पर मेरे पास थोड़ी बड़ी साइज़ की भिंडी है इसलिए मैं इसे दो टुकड़ों में काट कर इस तरह से कट लगा दूंगी। तो यहाँ पर मैंने सारी भिंडी को दो टुकड़ों में काट लिया है और भिंडी के हर टुकड़ों में इस तरह से कट लगा दिए हैं ताकि मसाला भिंडी के अंदर तक जा सके। अब हम एक बॉल में लेंगे चार पीस काजू। इसके बाद मैं इस बॉल में ऐड करूँगी तीन चम्मच दही। दही हमें थोड़ी गाढ़ी वाली यूज़ करनी है। इसे अब हम एक साइड में रख देंगे। अब हम एक पैन को गरम करेंगे और इसमें ऐड करेंगे चार चम्मच तेल। और जैसे ही तेल गरम हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे कटी हुई भिंडी। भिंडी को हम दो तीन मिनट के लिए इसमें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। भिंडी को हम इतना फ्राई कर लेंगे कि ये फिफ्टी परसेंट तक पक जाए। इसे हम मसाले में भी पकाएँगे, इसलिए अभी इसे ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ फिफ्टी परसेंट तक ही इसे पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भिंडी आधी पक चुकी है और इसका थोड़ा सा कलर भी चेंज हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसके बाद हम एक मसाले का पेस्ट तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का प्याज, एक इंच अदरक का टुकड़ा और आठ से दस कली लहसुन। इन्हें अब हम एक मिक्सर जार में ऐड करेंगे और इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मसाले का पेस्ट बनकर तैयार है। इसके बाद हम उसी पैन में ऐड करेंगे पाँच चम्मच तेल। तेल को गर्म होने देंगे। तेल अब गर्म हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट। मसाले को हम चार से पाँच मिनट के लिए भून लेंगे या इसे तब तक हम भूनेंगे जब तक कि प्याज के पेस्ट का कच्चापन दूर ना हो जाए। मसाला जब तक भून रहा है तब तक हम एक टमाटर लेंगे और इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मसाले को भूनकर चार मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब हम इन सूखे मसालों को एक मिनट के लिए भून लेंगे। तो यहाँ पर सूखे मसाले अच्छे से भुन चुके हैं और इसमें से बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर का पेस्ट। टमाटर के पेस्ट को हम इस मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे मसाले में एक मिनट के लिए भून लेंगे। तो यहाँ पर टमाटर का पेस्ट भुनकर एक मिनट हो चुका है। इसके बाद मैंने टमाटर के पेस्ट वाले मिक्सर जार में चार चम्मच पानी ऐड किया है। यही पानी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। अब हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक को इस मसाले में हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक मसाले में अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे और इसे लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए ढककर पकाएँगे। इसके बाद जो हमने दही और काजू को मिक्स करके रखा था, इसे अब हम पीस लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दही और काजू का एक बारीक पेस्ट तैयार कर लिया है। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसका ढक्कन हटा देंगे और इसे एक बार चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं मसाले में से तेल अलग हो गया है। मसाले को एक बार हम चम्मच से अच्छे से चला लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे काजू और दही का पेस्ट और इस पेस्ट को हम मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ फ्रेंड्स, इसी दही और काजू के पेस्ट की वजह से ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है, जिससे आपको ये सब्ज़ी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल लगेगी या कहिए कि रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। अब हम उसी मिक्सर जार में चार चम्मच पानी डालेंगे और ये पानी इस मसाले में ऐड कर देंगे। पानी डालने के बाद हम इस मसाले को तब तक भूनेंगे जब तक कि मसाले में से तेल अलग ना हो जाए। गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम ही रखेंगे इस वक्त। तो कुछ देर तक मसाले को लगातार भुनने के बाद मसाले में से तेल अलग हो चुका है, यानी कि यहाँ पर हमारा मसाला अब अच्छे से भुनकर तैयार हो गया है। अब हम इस भुने हुए मसाले में ऐड करेंगे फ्राई की हुई भिंडी। भिंडी को हम इस मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस मसाले में भिंडी को हम एक मिनट के लिए भून लेंगे। तो यहाँ पर भिंडी को मसाले में भुनकर एक मिनट हो चुका है। अब हम इसे ढक देंगे और इसे लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए कुक कर लेंगे। दो मिनट हो चुके हैं, अब हम इसका ढक्कन हटा देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे तीन कप पानी। पानी डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें एक अच्छा सा उबाल आने देंगे। तो यहाँ पर सब्जी में अब उबाल आ चुका है। अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर ढककर पकाएँगे। तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसका ढक्कन हटा देंगे और इसे एक बार चम्मच से अच्छे से चला लेंगे। तो यहाँ पर भिंडी मसाले में अच्छे से पक चुकी है और आप देख सकते हैं मसाले में बहुत प्यारा सा कलर भी आ गया है, बिल्कुल रेस्टोरेंट के जैसे। तो फ्रेंड्स, बनकर तैयार हो गई है हमारी मसाला भिंडी।
अब हम गैस को बंद कर देंगे। इस टेस्टी भिंडी मसाला को आप रोटी, पराठे और चावल के साथ इंजॉय कर सकते हैं। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये चावल के साथ तो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए अब हम इस टेस्टी भिंडी मसाला को सर्व कर लेते हैं। एक बार आपने इस तरह से भिंडी मसाला बना लिया तो आप इसे बार बार बनाएँगे। ये टेस्टी भिंडी मसाला आपको बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये bhindimasalarecipe पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और अभी तक मेरे चैनल mamtakirasoi को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ कर देना। मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।